हेलो बच्चा लोग, this is Gopal sir and welcome to Edu Boosters. यह class BSc 3rd year 5th semester की है, जिसमें हमने फर्स्ट यूनिट में से, अ, प्रोटोजोआ पढ़ा दिया है। अभी प्रोटोजोआ के बाद नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट होने जा रहा है आप लोगों का। सॉरी कुछ था, एक मिनट। हाँ, प्रोटोजोआ का टॉपिक हमने स्टार्ट कर दिया और ख़त्म भी कर दिया। इसमें पैरामीशियम पढ़ना था, पैरामीशियम का मॉर्फोलॉजी और उसका रिप्रोडक्शन जो हमने पढ़ाया है डिटेल में पढ़ाया है। अगर आप चाहें तो उससे नोट्स भी बना सकते हैं, अगर प्रॉब्लम होगा तो आप बताइएगा, हम टेलीग्राम पे शेयर करेंगे। चलिए, और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, चैनल को जितना शेयर करेंगे उतना जल्दी जल्दी आप क्लास पाएंगे। नहीं शेयर करेंगे तो हम धीरे धीरे आराम से क्लास लेके चलेंगे, इसलिए चैनल को जितना शेयर कर सकते हैं शेयर करिए। अच्छा तो लग ही रहा है, लाइक कर दीजिएगा। चलिए बात करते हैं Porifera की। अभी जो आपके सिलेबस में है प्रोटोजोआ के बाद है Porifera, और Porifera का क्या हम पढ़ेंगे, जनरल कैरेक्टर, यानी कि general character of proto, uh, Porifera, general character, general character of Porifera. तो Porifera की अगर हम बात करें तो पहले इसके नाम को हम देख लेते हैं। पोरी मीन्स क्या होता है, पोर, और पोर का मतलब क्या होता है, छिद्र, और फेरा का मतलब होता है टू बियर। टू बियर का मतलब हो गया धारण करने वाला, यानी जिसकी बॉडी में बहुत सारे छिद्र को धारण किया हुआ हो उसे हम बोलेंगे Porifera. इतनी बात समझ में आई। Porifera का मतलब हमने समझा दिया कि वो ऑर्गेनिज्म जो क्या करते हो, बहुत सारे होल्स या छोटे-छोटे पोर्स को बियर किए हों, उसे हम बोलेंगे Porifera. ये क्या होते हैं, पोरीफेराज, Porifera are aquatic animal. देखो आप लोगों को हम कुछ जनरल कैरेक्टर लिखना या पढ़ना बता दे रहे हैं, जिससे आपको अगर जनरल कैरेक्टर ना भी मिले तो आप खुद ब खुद बना लोगे। चलो यहाँ से हम छोड़ रहे हैं, पहले हम थोड़ी सी बात कर लेंगे कि जनरल कैरेक्टर अगर आपको लिखने के लिए आ गया एग्जाम में तो आप कैसे लिखोगे। तो उससे पहले आप समझ लो कि किसी भी एनिमल का आप लिखोगे हैबिट, पहली पॉइंट हैबिटेट, हैबिटेट, फिर बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन। आप लोग ये जो हम विधि बता रहे हैं ना, इसके जरिए पूरा जनरल कैरेक्टर आप डिटेल में दे दोगे और टू द पॉइंट जिसको बोलते हैं ना कि टू द पॉइंट लिख के आया था और नंबर हमको मिला, वही होता है कि कैसे आप लिख के नंबर पा सकते हैं बेटा। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन के बाद होती है symmetry. Symmetry अगर कुछ छूट जाएगा तो आप भी बता देना। Symmetry के बाद होता है सेगमेंटेशन, सेगमेंट।
सेगमेंट। फिर इसके बाद होता है लेयर, जर्म लेयर जिसको बोलते हैं, जर्म लेयर। सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन ही, अरे बॉडी ऑर्गेनाइजेशन को ही सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन में रखा जाता है। फिर हो गया symmetry, हो गया सेगमेंट और जर्म लेयर हो गया। इसके बाद अब इसकी आ गई रेस्पिरेशन, रेस्पाइरेशन, फिर excretion, excretion, circulation, circulation, digestion, digestion, reproduction, ठीक। इसके बाद भी बहुत सी चीज़ें आती हैं रिप्रोडक्शन के बाद। रिप्रोडक्शन में ही लगभग आप कई चीज़ों को ऐड कर लोगे। तो यहाँ से अगर हम जनरल कैरेक्टर को समझें तो हमारे लिए ज़्यादा इजी हो जाएगा। जैसे हमने हैबिट में बोला तो ये कैसे होते हैं हैबिट हमने बता दिया, दीज आर aquatic एनिमल। यहाँ से एक आपका जनरल कैरेक्टर क्लियर कि दीज आर aquatic एनिमल, लेकिन मोस्टली क्या होते हैं बेटा, मोस्टली मैराइन। मोस्टली जो होते हैं ये मैराइन होते हैं, समुद्री होते हैं। Some are fresh water, fresh water, यानी मोस्टली इसमें हम ये कह सकते हैं कि मैराइन एनिमल होते हैं, कुछ ही ऐसा होता है जो फ्रेश वाटर में पाया जाता है। ये हमने डॉट लगाया है, ध्यान देना, छोटे बच्चे तो है नहीं समझे, छोटे बच्चे हो क्या। चलिए ब-, फिर हैबिटेट, भाई हैबिट और हैबिटेट, हैबिट में हम बता दें इनकी हैबिट क्या है, ये सॉलिटरी, सॉलिटरी या फिर कॉलोनियल होते हैं, कॉलोनियल। तो आप लिख सकते हैं दीज आर सॉलिटरी और कॉलोनियल, या तो ये अकेले रहेंगे या फिर झुंड में भी पाए जाते हैं। तो ये इनकी हैबिट होती है। हैबिटेट यानी आवास से मतलब है, आवास इनका जलीय आवास होता है, ठीक। सॉरी हमने इस लाइन को यहाँ पे दे दिया था, तो ये समझ गए। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कैसी होती है, देखो सारे पॉइंट आपको हो गए, अरे वाह सर ये तो इतने इजी वे में आपने बता दिया कि जनरल कैरेक्टर, अब हमको लगता है बस ये पढ़ लें तो हम किसी एनिमल किसी भी फाइलम का आप लिख सकते हो। यहां से सारी चीजें क्लियर हो जाती हैं, बस कुछ पॉइंट आपको याद रखने होंगे बेटा। अब देखो हमने बोला बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, तो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन में आप क्या बोलोगे, एंड तक बने रहना, दो चार पॉइंट हो सकता है हमसे मिस हुआ हो, वो याद आ जाएगा, वो भी हम लिख देंगे। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कैसी होती है, cellular grade body organisation takes place. Cellular grade, notes तो अब आप बना सकते हो ना, cellular grade body organisation, organisation takes place, takes place.
यहीं पे आप अगली लाइन में लिख सकते हो tissue and organ not present, not present, ठीक। यानी टिश्यू और ऑर्गन यहां पे नहीं देखने को मिलता है क्योंकि ये सेलुलर ग्रेड बॉडी ऑर्गेनाइजेशन पाई जाती है। देखो हमने कहा ना एंड तक बने रहोगे तो कुछ पॉइंट याद आएगा, जैसे skeleton system, skeleton system, skeleton system, तो ये सारी सिस्टम भी आपको याद में होने चाहिए दिमाग में। Symmetry आप जानते हो, radial symmetry होता है और बाइलेटरल symmetry होता है। तो यहां पे क्या होता है, आप लिखोगे these have radial, radial symmetry, symmetry are absent, या तो these have radial symmetry present are no symmetry, are no symmetry, या तो radial symmetry होगा या फिर no symmetry, no symmetry takes place. अब आपके दिमाग में आएगा सर यहाँ पे ये बोल रहे हैं, हाँ कुछ में ऐसा होता है radial symmetry देखने को मिलता है और ज़्यादातर ये होता है कि यहाँ कोई symmetry नहीं होती। अगर पूछा जाता है और चार ऑप्शन के साथ रहता है, वहाँ नो नहीं रहता है, तो आपके माइंड में आना चाहिए कि radial symmetry सर ने बताया था। ठीक है बेटा। सेगमेंटेशन, बॉडी सेगमेंट में इसकी क्या बटी होती है, खंडों में बटी होती है, आपको दिखलाई देता है ऐसा कुछ? नो सेगमेंट, नो सेगमेंटेशन या नो सेगमेंट आप लिख सकते हैं। लिखने के लिए आपकी जो लाइन होगी, the body are not divided into any segmentation या any segment. Clear. Germ layer, germ layer में दो आता है, एक आता है डाइप्लोब्लास्टिक, एक आता है डाइप्लोब्लास्टिक, डाइप्लोब्लास्टिक, जहां पे दो लेयर हो सकते हैं डाइप्लोब्लास्टिक। यहां पे दो लेयर बोली जाती है कि डाइप्लोब्लास्टिक होगा और कहीं-कहीं बोला जाता है, लेकिन true, not truly, not truly, यानी डाइप्लोब्लास्टिक तो है लेकिन ये भी सत्य नहीं है कि ये डाइप्लोब्लास्टिक है ही, तो ये ट्रूली नहीं है। क्लियर। लेकिन इसमें है क्या जो ऐसे दिखलाई दे रहा है, तो एक होता है पिनेकोडर्म, जो आउटर लेयर होता है इसका, outer, outer layer, these are diploblastic, the outer layer is pinacoderm, pinacoderm. अभी हमको कैनाल सिस्टम पढ़ाना है Porifera का, तो उसमें हम बताएंगे इन चीजों को। इसके बाद है इनर, जो इनर लेयर होता है बेटा, इनर लेयर, क्योंकि दो ही लेयर की बात की गई, तो इनर लेयर जो होता है वो होता है choanocytes, choanocytes.
ये choanocytes क्या होते हैं? ये फ्लैजलेटेड collar cell बोले जाते हैं। ये कैसे हैं? ये होते हैं flagellated collar cell, collar cell जो क्या करते हैं, पानी के साथ जब भोज्य पदार्थ इसमें इंटर करता है तो उसकी काट छांट करके ये लेते हैं, ठीक है। अभी इसमें बहुत सी चीजें हैं, जनरल कैरेक्टर हम बहुत अच्छे से दिखा रहे हैं, ध्यान देना, ये इजी वे भी हमने बता दिया। फिर respiration absent, no respiration, excretion no excretion, यानी कि यहां पे इनकी कोई सिस्टम नहीं होती, इनकी रेस्पिरेटरी सिस्टम नहीं होती, एक्सक्रीटरी सिस्टम नहीं होती, सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं होती, डाइजेस्टिव सिस्टम नॉट प्रेजेंट, ठीक। लेकिन जो डाइजेशन होता है वो कैसा होता है? वो डाइजेशन होता है इंट्रासेलुलर, सिस्टम तो नहीं होता लेकिन सेलुलर के अंतर्गत अंदर बॉडी में, जैसे यहाँ पे ये सारी चीजें पोर्स के थ्रू, यानी जब ये पानी को या भोजन को लेते हैं, यहाँ लिख दे रहे हैं उसके बाद समझाएंगे, इंट्रासेलुलर, इंट्रासेलुलर डाइजेशन। अब ध्यान देना, इनके अंदर ये डाइजेशन होता कैसे है भाई? ये एक बॉडी हो गई, इसके बॉडी में एक लाइन आप लोग अपने से लिख लेना, द Porifera कवर्ड बाई या the Porifera bear many pores in, uh, on the outer side, the body of Porifera bears many pores, ये भी आप लिख सकते हैं। यहां पे ये आउटर साइड में बहुत सारे पोर्स धारण किए होते हैं, इसलिए इनको Porifera बोला गया। इस पोर को क्या बोलते हैं? ostia. इस पोर्स को क्या बोलते हैं बेटा? ostia बोलते हैं। इनके थ्रू क्या होता है, पानी अंदर की तरफ जाता है, पानी अंदर की तरफ जाता है। और यहाँ पे एक बनता है बॉडी में कैविटी जिसको स्पंजोसील बोलते हैं। इस कैविटी को बोलते हैं spongocoel. The body cavity known as spongocoel, ये भी एक लाइन लिख लेना, the body cavity known as spongocoel. यहां पे क्या होता है, यहां से वाटर इंटर करता है, उसके साथ बहुत सारे फूड मटेरियल भी होंगे, तो उनको क्या करता है, ये जो मौजूद है choanocytes जो फ्लैजलेटेड होता है, जो collar cell बोला जा रहा है, ये क्या करता है, अपनी फ्लैजला के द्वारा काट छांट करके उनको अपनी अंदर की तरफ ले लेता है। जिसके बाद, जिसके बाद इनके बीच में एक नॉन सेलुलर स्ट्रक्चर होता है, नॉन सेलुलर स्ट्रक्चर या नॉन लिविंग स्ट्रक्चर होता है, जिसको बोलते हैं मिजेंकाइम। मिजेंकाइम, ये मिजेंकाइम क्या करता है, ये एक नॉन लिविंग लेयर है। जैसे ये हो गया ऊपर वाला लेयर, ये, ये हो गया बीच वाला हम कह सकते हैं, और ये हो गया तीसरा लेयर। तो यहाँ ऐसे बनते हैं, लेकिन ये जो होता है ये नॉन लिविंग होता है। ये choanocytes क्या करते हैं, भोज्य पदार्थ को ले लेते हैं और इसी मेसेनकाइम में छोड़ देते हैं। मेसेनकाइम के पास बहुत सारे, मेसेनकाइम तो नॉन लिविंग है, लेकिन इसके अंदर जैसे एक शैम्पू हो गया, शैम्पू में आप बहुत सारे सेल को ढकेल दो, वैसे ही ये मेसेनकाइम के अंदर बहुत सारे सेल्स होते हैं जो अलग-अलग रोल निभाते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे सेल्स होते हैं जो डाइजेशन का रोल वहाँ पे निभा लेते हैं, इसलिए इनमें बोला जाता है इंट्रासेलुलर डाइजेशन। अब देखो यहाँ रिप्रोडक्शन की जब बात आई तो यहाँ रिप्रोडक्शन तो होता ही नहीं, लेकिन रिप्रोडक्टिव सेल्स का फॉर्मेशन ये करके ये क्या करते हैं, ये एसेक्सुअल टाइप का रिप्रोडक्शन दिखा देते हैं। और इसमें क्या होता है कि कुछ ऐसे स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन ये करते हैं, जैसे एम्फीब्लास्टुला लार्वा का फॉर्मेशन कर लेते हैं। सॉरी एम्फीब्लास्टुला है, पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा लार्वा होता है और एम्फीब्लास्टुला, हाँ सही है, एम्फीब्लास्टुला लार्वा और पैरेन्काइमेटा लार्वा। चलिए चलिए चलिए, सॉरी एक लाइन मिस हो रहा था। यहाँ पे ध्यान देना बच्चा, इसको हम थोड़ा सा हटा के समझाएंगे। यहाँ पे asexual, asexual reproduction takes place by means of bud, buds and gemmules, by means of bud and gemmules, यानी कि जेमा, जेमा, जेमा कब भी बोलते हैं, जेम्यूल्स या फिर बड्स का फॉर्मेशन हो जाता है। कैसे होता है ये दिखा दे रहे हैं। ये मान लो एक साइकॉन है, ये साइकॉन है बड़ा सा लार्ज, ये क्या होता है, ये अपने बगल में ऐसे छोटा सा एक बड का स्ट्रक्चर बनाएगा और यहाँ पे इसके होते हैं, जैसे इसके बॉडी में पानी इंटर कर गया, बहुत सारा पानी इंटर कर गया, तो यहाँ पे एक होता है क्राउन लाइक स्ट्रक्चर जिसको बोलते हैं ऑस्कुलम। ये ostia हो गया, छोटे छोटे छिद्र, इसको बोलते हैं ऑस्कुलम। ऑस्कुलम के थ्रू क्या करता है, ये जितने भी वेस्ट मटेरियल होते हैं और जो इंटर कराया हुआ है उन सबको क्या करता है, बाहर कर देता है। तो एक्सक्रीशन यहाँ पे यही बोला जाता है कि थ्रू किसके होता है, एक्सक्रीटरी सिस्टम तो एब्सेंट है लेकिन थ्रू हो जाता है किसके, ऑस्कुलम के। ये जो साइकॉन है, साइकॉन में छोटे छोटे बड का फॉर्मेशन होता है और फाइनली ये बड भी टूट के इसके बॉडी से अलग होके एक नया जन्म दे देते हैं क्या, साइकॉन को। तो ये होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। कभी-कभी क्या होता है कि अनफेवरेबल कंडीशन जब बनता है तो इनकी जो हमने ये बोला पिनाकोडर्म, ये को-, choanocytes मान लो, इधर बीच में मेसेनकाइम, तो ये मेसेनकाइम के अंदर क्या होता है, कुछ ऐसे सेल्स होते हैं रिप्रोडक्टिव सेल्स उनको बोला जाता है। ये क्या करते हैं, इनके जैसे कैरेक्टर को छोटे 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 अपने अंदर भर के रख लेते हैं, भर के रख लेते हैं और ये फाइनली फूट के क्या होता है, यही होता है गेम्यूल्स, और फूट के साइकान का फॉर्मेशन करते हैं। तो ये गेम्यूल्स का फॉर्मेशन यानी कि जैसे सरसों जानते हो या कोई भी सीड क्या होता है, जब उसका लास्ट टाइम आता है तो वो क्या करता है कि पेड़ से फिर अपने अंदर फूल लेता है, फली लेता है और फिर वो डिस्ट्रॉय हो जाता है। उस फली को लोग ला के रख देते हैं, अगले जनरेशन में फिर उगा लेते हैं। सेम एज गेम्यूल्स का यही कैरेक्टर है। और ये लोग यहाँ पे हमने बता दिया asexual reproduction by buds and gemmules. यहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी देखा जाता है, हमने बोला था नहीं, लेकिन sorry, sexual reproduction also takes place by means of ova and sperm, ova and sperm, यानी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है किसके थ्रू, ओवा और स्पर्म के थ्रू यहाँ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी देखा जाता है। और इसमें क्या होता है, regeneration power, very high regeneration power यहाँ पे पाई जाती है, या you can say that regeneration power takes place. अब हम बात करेंगे जो स्केलेटन सिस्टम है, जो स्केलेटन सिस्टम है, जैसे हम लोगों में कैलकेरियस होता है, बॉडी हड्डी की बनी होती है, वैसे ही इसमें क्या होता है, बॉडी में इसके जो होता है सिलिसियस होता है, सिलिसियस और कैलकेरियस भी होता है। एक मिनट देखना चाहेंगे, शायद सिलिसियस भाई ऐसा ना हो कि कहीं छूट जाए, जिसको स्केलेटन हम बोल रहे हैं, स्पंजिन फाइबर भी बोलते हैं। हाँ, स्केलेटन, ये स्केलेटन जो होता है कैलकेरियस होता है और सिलिसियस इन नेचर होता है। जैसे कैलकेरियस का मतलब कैल्शियम का बना हुआ है, सिलिसियस का मतलब बालू, बालू जैसे बालू का चूर्ण नहीं होता उस ढंग से ये रहते हैं। और ये स्पाइक्यूल्स का फॉर्मेशन इसके बॉडी में ऐसे ऐसे कुछ इस ढंग से स्पाइक्यूल्स का फॉर्मेशन कर लेंगे। ये स्पाइक्यूल्स जो होते हैं इसके बॉडी को क्या करते हैं, जैसे ये बॉडी हो गया तो इसके अंदर, अंदर की तरफ ऐसे मेसेनकाइम में भरे रहेंगे, जिससे इसके बॉडी को सपोर्ट मिलेगा कि ये पिचक ना जाए। जैसे हम लोगों में हड्डियां होती हैं वो बॉडी को पिचकने नहीं देती, सेम एज ये क्या करता है, बॉडी को सपोर्ट प्रोवाइड करता है। अब यहाँ स्केलेटन सिस्टम हो गया तो ये मत सोचिए कि यहीं पे ख़त्म हो गया। हमने ये बोला कि यहाँ पे लार्वल फॉर्मेशन होता है, लार्वा का फॉर्मेशन होता है, ये देख लेते हैं। यहाँ पे एक लाइन अभी समझाएंगे, ध्यान देना बहुत इंपॉर्टेंट है ये। बहुत सारे एग्जाम में जब हम, जैसे आप लोग भी अब जाओगे C U E T P G का एग्जाम देने, उस पर भी हम क्लास लेंगे, हो सकता है जल्द ही अगर आप लोग कहेंगे तो लेंगे। तो ये क्या करते हैं कि इनके अंदर जो होता है एम्फीब्लास्टो, होलोब्लास्टिक क्लीवेज होता है, सॉरी होलोब्लास्टिक क्लीवेज होता है, होलोब्लास्टिक, होलोब्लास्टिक क्लीवेज का फॉर्मेशन होता है, होलोब्लास्टिक क्लीवेज का फॉर्मेशन होता है। ये कब होता है, जब स्पर्म ओवा मिलते हैं और जाइगोट का फॉर्मेशन होता है, तो इनका जो क्लीवेज बनना शुरू होता है तो होलोब्लास्टिक होता है। इसके बाद यहाँ पे क्या होता है कि ये इनमें एम्फीब्लास्टुला लार्वा देखा जाता है। जो डेवलपमेंट है, देखो डेवलपमेंट दो प्रकार का होता है। अगर एक, एक पॉइंट स्केलेटन सिस्टम के बाद आप एक, एक लाइन और लिख लेना, डेवलपमेंट, जो डेवलपमेंट होता है किसी में डायरेक्ट होगा, किसी में क्या होगा, डायरेक्ट होगा, किसी में इनडायरेक्ट होगा। इनडायरेक्ट, ये लाइन पे अभी जाएंगे, पहले इसको समझा ले रहे हैं। इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट का मतलब क्या होता है कि बॉडी में पहले लार्वल का फॉर्मेशन, लार्वल फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा। अगर जहां पे डायरेक्ट बेबी का फॉर्मेशन होता है उसको बोलते हैं डायरेक्ट, और जहां लार्वा से बेबी का फॉर्मेशन होता है उसको बोलते हैं इनडायरेक्ट। तो यहां पे जो लार्वल का फॉर्मेशन होता है वो होता है amphi, amphi blastula larva, blastula. ये याद रखना पॉइंट बच्चा, हम बार बार बोल रहे हैं, ये कई बार एग्जाम में आया, एम्फी ब्लास्टुला या फिर पैरेन्काइमा लार्वा, पैरेन्काइमा लार्वा। तो पैरेन्काइमा लार्वा या फिर एम्फी ब्लास्टुला लार्वा किसका कैरेक्टर है, तो आप कह सकते हैं Porifera का। हमने क्या बताया, Porifera क्या होता है बेटा, aquatic एनिमल होते हैं, मोस्टली मैराइन होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो फ्रेश वाटर में देखने को मिल जाएंगे। जो इनकी ये थी, ये हैबिटेट थी। अगर हैबिट की बात करें तो दीज आर सॉलिटरी आर कॉलोनियल, या तो ये अकेले मिलेंगे या फिर ग्रुप में, झुंड में मिल जाएंगे, झुंड में शिकार करने निकलते हैं। चलिए, देन हमने बोला बॉडी ऑर्गेनाइजेशन। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन में टिश्यू या आर्गन ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन तो होगा नहीं, तो टिश्यू और आर्गन दोनों यहाँ क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं। लेकिन cellular organisation takes place, cellular organisation होती है। Symmetry यहाँ पे क्योंकि छोटे छोटे हैं, यहाँ पे कोनो बहुत बड़ा रोल तो है नहीं, तो कोई Symmetry का फॉर्मेशन, हाथ आँख कान नाक मुंह पैर कुछ बन रहा है तो यहाँ radial symmetry देखने को मिलेगा या फिर Symmetry नहीं होगा। सेगमेंट जो है, बॉडी क्या है, खंडों में डिवाइड है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता, इसलिए नो सेगमेंटेशन। ये क्या होते हैं, डाइप्लोब्लास्टिक बोला जाता है। These are diploblastic but not truly, लेकिन ये ट्रूली नहीं होते हैं। आउटर लेयर इज पिनेकोडर्म या पिनेकोसाइट्स बोलते हैं, इनर लेयर इज choanocytes या choanoderm. In between, in between pinacoderm and choanocytes mesenchyme are takes place. Mesenchyme are non living, ठीक है, मेसेनकाइम क्या होता है, नॉन लिविंग होता है, लेकिन याद रखना इसके अंदर बहुत सारे लिविंग सेल्स आल्सो प्रेजेंट, और उस सेल्स में बहुत सारे कैरेक्टर देखने को मिलेंगे। रेस्पिरेशन यहाँ पे होता नहीं, रेस्पिरेटरी सिस्टम नहीं होती। एक्सक्रीशन का प्रोसेस कौन करता है, osculum कर देता है, लेकिन एक्सक्रीटरी सिस्टम यहाँ पे नहीं होती, ट्रूली नहीं होती। सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं होता, डाइजेशन, डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं होता, कैनाल सिस्टम होता है, उसी के थ्रू ये सारी चीजें बोली जाती हैं। Main character of, uh, Porifera are canal system takes place. Clear, ये लाइन लिख लेना।
तो कभी-कभी पूछता है कि वाटर वैस्कुलर सिस्टम किस में होता है और कैनाल सिस्टम किस में होता है, तो कैनाल सिस्टम Porifera में होता है। वाटर वैस्कुलर सिस्टम जो होता है ये किस में पाया जाता है, ये इकाइनोडर्मेटा का कैरेक्टर है, ठीक है। इकाइनोडर्मेटा में radial symmetry देखा जाता है कहाँ पे, और बाइलेटरल symmetry देखा जाता है कहाँ पे, कमेंट करके ये आप बताएंगे। चलिए इसके बाद हमने बोला डाइजेशन जो होता है इसमें इंट्रासेलुलर होता है, यानी कि सेल के अंदर हो जाता है, कोई इसके लिए ट्यूब व्यूब का फॉर्मेशन नहीं होता है। हाँ देखो, ट्यूब के फॉर्मेशन से याद आया, इनकी बॉडी जो होती है, एक लाइन में शेप लिख लेना, shape, the body shape is cylindrical, ठीक है, या ट्यूबुलर, सिलेंड्रिकल और ट्यूबुलर लाइक स्ट्रक्चर, यानी कि आप यह कह सकते हो the body is tubular और सिमेट्रिकल इन स्ट्रक्चर, या फिर वैस लाइक स्ट्रक्चर, यानी घड़े नुमा, घड़े नुमा वैस मतलब जो होता है फूलदानी वानी होता है ना, वैसा फूल पॉट रखते हो ना, वैसा स्ट्रक्चर हो सकता है, ठीक है बेटा। यानी हमने कहा वैस लाइक स्ट्रक्चर या फिर सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर या फिर ट्यूबुलर स्ट्रक्चर, क्लियर। अब हम क्या बोले, डाइजेशन इंट्रासेलुलर और कोई, अ, इसमें ट्रैक वैक पाया नहीं जाता। रिप्रोडक्शन जो होता है both type, sexual and asexual. Asexual reproduction takes place by means of bud and gemmules, and sexual reproduction takes place by means of ova and sperm. Regeneration power also present. Regeneration power किसमें होती है अगर पूछा जाए और Porifera वहां रहे तो याद रखना Porifera में रीजनरेशन पावर पाई जाती है। फिर हमने बोला स्केलेटन सिस्टम, तो स्केलेटन सिस्टम क्या होता है कि इसमें spicules का फॉर्मेशन होता है, जो कि कैसे होते हैं, कैलकेरियस या सिलिसियस इन स्ट्रक्चर होते हैं। इसके बाद आती है जो क्लीवेज है, cleavage are holoblastic where amphiblastula and parenchyma larva takes place. Development is indirect, development is indirect, larval formation also present. Video कैसा ऑलरेडी अच्छा लगा हमको मालूम है। चलिए वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक आप लोग नहीं दबाते और कोई कमेंट नहीं करते हो, जिसके वजह से वीडियो रिकमेंड में नहीं जाता है। अगर यूट्यूब के रिकमेंडेशन में नहीं जाएगा तो हमारा वीडियो आगे चलेगा कैसे, और चलेगा नहीं तो हम आपको पढ़ाएंगे कैसे। भाई हम अगर आपको पढ़ा रहे हैं तो हमको भी कुछ अर्न होना चाहिए ना, इसलिए प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को जितना शेयर कर सकते हैं शेयर करिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब जितने लोगों को दे सकते हैं दीजिए, क्योंकि सभी बच्चों को हम क्लास यहाँ प्रोवाइड कर रहे हैं, जैसे फर्स्ट सेमेस्टर से लेकर सिक्स सेमेस्टर और क्लास नाइन्थ वाइन्थ भी स्टार्ट कर दिया। Thank you, thank you for.